फ्रेंड्स, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो कि गर्मी हो या बरसात हो या ठंडी हो, आपका साथ कभी नहीं छोड़ते, आपके गार्डन का साथ कभी नहीं छोड़ते। थोड़े कम देखरेख में भी, थोड़े कम केयर में भी, थोड़े कम खाद में भी और कई बार harvesting देते रहते हैं। उसी में कुछ सब्जियाँ शेयर करूँगी फ्रेंड्स आप लोगों से harvesting video, जो कि आप एक बार लगा दीजिए और देखिए गर्मी में भी बरसात में भी वो फ्रूटिंग देते रहते हैं और इस टाइम भी आप उसमें से कटिंग लगा सकते हैं और कटिंग से भी grow होने वाली कई सब्जियाँ हैं और कई सब्जियाँ तो बहुत कम कॉस्ट में और बहुत छोटे grow bag में भी उसको जब हम लगा देते हैं तो फ्रूटिंग मतलब भर देता है और बहुत अच्छा, और भी organic तरीके से कोई केमिकल्स देने की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें फ्रूटिंग बराबर लगती रहती हैं फ्रेंड्स। और जैसे देखिए पुदीना का काम हमेशा होता है और मार्केट से ख़रीदने जाइए तो ये organic नहीं मिलती हैं सब्जियां, तो अगर अपने छत पे लगाए हैं शुद्ध organic तरीके से तो देखिए ये भिंडी भी है जिसमें फ्रेंड्स की आप गर्मी में भी लगा सकते हैं। अभी भी आप इसका बीज grow करके और लगा दीजिए तो आपको बरसात में भी फ्रूटिंग मिलेगी। बहुत जल्दी इसमें से छोटे-छोटे पौधे होते हैं तभी इसमें फ्रूटिंग लगने लगती हैं और मतलब भर के फ्रूटिंग देते हैं। अब ये है कि हमारा grow bag कितना बड़ा है इस पे डिपेंड करता है। ज़्यादा छोटे grow bag में भी ये grow हो जाता है लेकिन बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग नहीं देता है, फिर भी मतलब भर का देता है अगर आ, कुछ पौधे हम लगा लिए तो। और देखिए ये चीज़ें हमें कहीं नहीं मिलती है इस तरीके के जो हम खुद से आ, अपने छत पे लगा लेते हैं। ये साग ऐसा है फ्रेंड्स कि ये कोई भाजी जो होता है उसी तरह का ये साग है। इसमें काफ़ी सारे विटामिन सी की मात्रा होती है, काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व होते हैं इसमें, जो कि हमारे सेहत से जुड़ी बहुत सारे फायदे इसमें मिलेंगे। और ये आप देखिए पूरी गर्मी में इसकी harvesting हमको मिलती रही और ये अभी भी बना हुआ है और बहुत स्वादिष्ट इसका साग होता है। और ये आप केवल कटिंग से grow कर सकते हैं, अगर कहीं मिल जाए तो बस छोटी सी कटिंग लेकर आप लगा दीजिए। एक दो पौधे से काफ़ी पौधे हो जाते हैं ये, उसी से कटिंग ले लेकर लगा लगा दीजिए। और ये ये साग जो है बहुत दिनों तक एक बार आप लगा दीजिए, काफ़ी दिनों तक ये गार्डन से जाता नहीं है। एक बार देखिए हमने लगा लिया और बस थोड़ी सी मिट्टी है इसमें और ये थर्माकोल के बॉक्स में थोड़ी सी मिट्टी है, इसमें जगह ज़्यादा नहीं है। और फिर भी देखेंगे आप किस तरह से बीच बीच में ये इसकी harvesting हम करते रहते हैं। और थोड़ा सा छोड़कर आप ये एक इंच से कम, आधे इंच छोड़कर काट लीजिए ऊपर से, और फिर आपको उसमें से फिर harvesting मिलती रहेगी।
बीज बनाना चाहें तो इसमें फूल बहुत अच्छे अच्छे आने लगते हैं। देखिए पिंक कलर के फूल आया है, जो कि इसमें ये फूल से भी बीज बना के आप इसको grow कर सकते हैं और ये कभी भी आपके गार्डन से नहीं जाएगा। इतना अच्छा पौधा है और इतना इजीली grow. आप खाद ज़्यादा दीजिए ना दीजिए, पानी की मात्रा थोड़ी सी कम देंगे इसमें तो ये पौधा जल्दी ख़राब नहीं होगा। बरसात में थोड़ा सा शौक में चला जाता है, अगर पानी का ध्यान रखेंगे तो बरसात में भी इसमें से harvesting देखेंगे कम, कितना कम पौधा है और फिर भी इसमें से कितनी harvesting हमको मिली है, देखेंगे गिना चुना है, क्योंकि एक ही पौधा हमारे पास बचा था और हमने उसको निकाल दिया था पौधा, और फिर एक ही पौधे से फिर इसमें हमने लगा दिया इसी थर्माकोल के बॉक्स में, और देखेंगे गिना चुना पौधा है पर इसमें से harvesting कितनी मिली है। तो इस तरीके के पौधे अगर हम छत पे अपने लगाएंगे, या देखिए इसमें ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत भी नहीं होती है, बहुत आसानी से grow हो जाता है और ये आपको harvesting बराबर देता रहता है। तो इसलिए ऐसे ही पौधे हमें अच्छे लगते हैं, क्योंकि ज़्यादा देखिए केयर भी नहीं मांगता और अच्छी harvesting देता है। और ये हमने ये खरबूजा लगा दिया था फ्रेंड्स, इसमें से भी कई खरबूजे निकले हैं और ये का आप लोगों से harvesting दिखा रही हूँ। और इसका स्वाद इतना अच्छा है कि मार्केट से कहीं ज़्यादा अच्छा इसका स्वाद है, जो कि हम खुद से लगाए हैं तो भले ज़्यादा ना निकले, लेकिन जितना ही निकलता है इसमें से आ, हमको मिलती है harvesting, बहुत अच्छा, बहुत स्वादिष्ट ये निकलता है, क्योंकि हमें लगता है कि हम किस तरीके से इसको उगाए हैं, इस तरीके से इसका केयर किए हैं, तो मेहनत के बाद इस तरह के फल मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। इसलिए ये भी बहुत छोटे से grow bag में इजली आप लगा सकते हैं इसको, और इसकी harvesting पूरी मिलती रहती है। अभी तो खैर बरसात में ज़्यादा ये नहीं लगता तो है, पर वो स्वाद नहीं आता है बरसात वाले में। पर ये गर्मियों में ही हमने पौधे लगा दिए थे और बीच-बीच में हमको देखिए harvesting मिलती रही इसकी। अभी भी आप इसका बीज लगा सकते हैं, इसी में से बीज हम रख लेते हैं, बीज में मुझे खरीदना भी नहीं पड़ता है। और ये एक बार हम बस मंगाए थे बीज, इसके बाद हम खुद बीज इसका ज़्यादा से ज़्यादा मैं बीज अपने घर से ही लगा देती हूँ और उसी से हमको काफ़ी फ्रूटिंग मिलती रहती है। और ये पुदीना तो फ्रेंड्स हमेशा खैर harvesting मिलता रहता है इसका, छोटे से भी किसी grow bag में या किसी भी बर्तन में भी, जैसे कढ़ाई में हमने लगा रखा है। और ये चौलाई का साग है फ्रेंड्स, देखिए कितनी बार harvesting को मिला है हमको। और इसमें भी काफ़ी सारे विटामिन्स होते हैं और बहुत इजीली ये grow हो जाता है। इसका तो बीज खैर मंगाना पड़ता है और वैसे किसी भी शॉप पे दस रुपये का पैकेट मिलता है इसका, और ये अभी भी आप grow कर सकते हैं। तो ये एक बार लगा दीजिए और वो काटते जाइए ऊपर से, तो काफ़ी सारी harvesting इसकी भी पूरी गर्मियों में सारे पौधे मुरझा जाते थे, लेकिन ये बना रहता था इसी तरह और बहुत ज़्यादा केयर ये भी नहीं माँगता है। तो हमें तो लगता है कि जो हमें आसानी से मैं ग्रोथ कर पाती हूँ, छत पे आसानी से जो लगा पाती हूँ, बहुत ज़्यादा केयर नहीं माँगता, बहुत ज़्यादा खाद पानी नहीं देना पड़ता, वही पौधे ज़्यादा मैं चुनती हूँ। और देखिए ये साग भी काफ़ी अच्छा होता है, जो कि ये हमें लगाना भी नहीं पड़ता, किसी न किसी पौधे के साथ ये निकल आता है। तो इसको भी मैं साग के साथ ही हार्वेस्ट कर लेती हूँ। उसको नोनी साग कहते हैं फ्रेंड्स। और ये अपराजिता भी हमारा पूरी गर्मियों में फ्लावरिंग करता रहा और देखेंगे कि अभी भी इसमें काफ़ी सारी फ्लावरिंग्स हो, हो रही हैं, फूल काफ़ी आ रहे हैं इसमें। और इसका तो खैर ये है कि गर्मियों में थोड़ा धूप से बचाना पड़ा हमको, छाँव में पौधों के नीचे रखना पड़ा, क्योंकि ये बहुत थोड़ा सेंसिटिव पौधा है। तो इसको अगर ज़्यादा धूप में रख देते तो ये ख़राब हो जाता। तो इस वजह से हमने इसको थोड़े छाँव में पौधों के नीचे, अमरूद के नीचे रखा हमने। और ये फूल हमेशा मैं harvesting करती रहती हूँ इसका, क्योंकि ये जो अपराजिता के फूल है फ्रेंड्स, फूल है, डाली है, एक तो इसका नाम ही अपराजिता है, तो कहीं भी आप लगा देंगे तो शुभ होता है। और उसके अलावा इसके फूलों में बहुत सारे गुण होते हैं, जो इसके फूल के पाउडर काफ़ी महंगे बिकते हैं। और कुछ हमने ये तरोई की harvesting की फ्रेंड्स, जो कि ये इसमें कोई भी मैं harvesting करती हूँ उसमें फ्रेंड्स हमारे फूल का मात्रा ज़रूर होता है। मैं तरोई के फूल भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ और चाहे कदुआ वो लगाते हैं या सफ़ेद पेठा है, ये सब मेल फूल होते हैं फ्रेंड्स, इसमें कोई फल नहीं लगता है। इस वजह से इन फूलों में काफ़ी सारे गुण होते हैं जो हम हमें तो ऐसे मिलते नहीं हैं, छत पे लगाते हैं तभी ये फूल हमें मिलते हैं, तो इस वजह से मैं उसकी भी harvesting ज़रूर कर लेती हूँ।